हेलो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम लोग बात करने वाले हैं एक नई जॉब notification के ऊपर, दोस्तों काफ़ी अच्छी जॉब notification है और आप लोग बहुत ज़्यादा दिनों से इसका वेट कर रहे थे। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे क्या क्या रिक्रूटमेंट है, कैसे आप लोग फॉर्म को फिल कर सकते हैं और कौन कौन से स्टेट वाले लोग फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यानी कि इस वैकेंसी के notification के ऊपर हम लोग फुल डिटेल में बात करने वाले हैं। उससे पहले मैं एजे आप लोग के अपने चैनल dost iq में एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। दोस्तों अगर आप लोग किसी भी वैकेंसी से जुड़ी कुछ भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप लोग मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हैं।
चलिए दोस्तों, हम लोग सबसे पहले बात करते हैं पोस्ट आपको कौन कौन से देखने को मिलने वाला है। इसके आगे हम लोग आगे प्रोसेस के ऊपर बात करेंगे, तो आप लोग बस वीडियो में बने रहे, स्किप ना करें, तभी आपको टोटल जानकारी मिलेगी, नहीं तो आप लोग फॉर्म अप्लाई करते समय मिस्टेक कर देंगे। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं पोस्ट के ऊपर। पोस्ट की बात की जाए तो जो पहला पोस्ट आपको देखने को मिलने वाला है मंडी निरीक्षक। तो मंडी निरीक्षक काफ़ी अच्छा पोस्ट होता है और इसे बहुत ज़्यादा लोग इस वैकेंसी का वेट करते हैं। यहाँ पे बात की जाए जो आपको सैलरी पे की जाएगी लेवल थ्रू लेवल सेवन के थ्रू आपको सैलरी पे की जाएगी। सैलरी जो होने वाली है अट्ठाईस हज़ार सात सौ रुपये से लेके जिस तो यहाँ पे देखिए इक्यान इक्यानवे हज़ार नौ सौ रुपये तक आपको पे की जा सकती है। और सीटें जो रखी गई हैं दोस्तों, सीटें काफ़ी यहाँ पे मतलब अच्छी सीटें रखी गई हैं, देख सकते हैं। यहाँ पे टोटल नौ सीटें आपको देखने को मिलने वाला है। और यहाँ पे बात की जाए तो तीन सीटें महिला हेतु पद आरक्षित एवं एक भूतपूर्व सैनिक के लिए आरक्षित रखा गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं जो योग्यता रखा गया है वह स्नातक रखा गया है, यानी अगर आपने स्नातक कंप्लीट किया है तो आप लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। वही अनुसूचित जाति के लिए यहाँ पे जो सीटें रखी गई हैं देख सकते हैं, दो दो पोस्ट महिला हेतु आरक्षित रखा गया है एवं एक भूतपूर्व सैनिक के लिए रखा गया है। वही अन्य पिछड़े वर्ग की बात की जाए तो एक महिला के लिए आरक्षित रखा गया है और एक अन्य पिछड़े वर्ग के लिए एक महिला हेतु आरक्षित रखा गया है। और जो ग्रेजुएशन होने वाला है, आप ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रहे हैं तो आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। वही अनुसूचित जाति के लिए बात की जाए दोस्तों तो यहाँ पे देख सकते हैं एक महिला हेतु आरक्षित रखा गया है, तो एक महिला हेतु आरक्षित रखा गया है और बाकी दो पोस्ट पुरुष अप्लाई कर सकते हैं। इसमें दो पोस्ट पुरुष अप्लाई कर सकते हैं और इसमें पांच पोस्ट पुरुष अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि इसमें महिलाओं के लिए भी आरक्षित रखा गया है और पुरुषों के लिए भी आरक्षित रखा गया है। तो काफ़ी मतलब ये वैकेंसी अच्छी हो जाती है। वही बात की जाए दूसरे पोस्ट जो आपको देखने को मिलने वाला है उप निरीक्षक, मंडी निरीक्षक के बाद उप निरीक्षक का पोस्ट मिलेगा आपको। और इसमें जो सैलरी पे की जाएगी लेवल सिक्स के थ्रू सैलरी पे की जाएगी। सैलरी जो आपकी हो जाएगी पच्चीस हज़ार तीन सौ रुपये से स्टार्टिंग होगा और आपको अस्सी हज़ार रुपये पाँच सौ रुपये तक पे किए जाएंगे, अस्सी हज़ार पाँच सौ रुपये तक। यहाँ पे बात की जाए पद जो देखने को मिलने वाला है अनुसूचित जाति के, अनुसूचित जन जनजाति के लिए यहाँ पे देख सकते हैं टोटल कुल एक सौ अठारह सीटें अवेलेबल हैं। उसमें से पैंतीस सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित है और बारह भूतपूर्व सैनिक के लिए इसमें से। और बात की जाए यहाँ पे स्नातक अगर आपने कंप्लीट किया तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। वहीं पे बात करते हैं हम लोग अनुसूचित जाति के लिए, तो यहाँ पे देख सकते हैं अट्ठाईस सीटें कुल आरक्षित रखी गई हैं।
यहाँ पे आठ सीटें महिलाओं हेतु और तीन भूतपूर्व सैनिक हेतु रखी गई हैं। और क्वालिफिकेशन जो होने वाला है ग्रेजुएशन होने वाला है। अगर आपने स्नातक किया तो आप लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो इसी तरह दोस्तों कुल जो पोस्ट होने वाले हैं एक सौ छियालीस पोस्ट पे वैकेंसी कराई जानी है और इसी पोस्ट पे आपको सिलेक्शन भी लेना है। तो मतलब कि आपको जो यहाँ पे दिख रहा है दो ही पोस्ट देखने को मिलने वाला है, दोनों पोस्ट काफ़ी अच्छे हैं, आईसी के ऊपर वैकेंसी कराई जाने वाली है। दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं कि इसमें आपकी एज की क्या रिक्रूटमेंट होने वाली है। एज की बात की जाए तो यहाँ पे देख सकते हैं एक एक दो हज़ार इक्कीस तक आपका एक इक्कीस वर्ष कंप्लीट होना हो जाना चाहिए। बात की जाए इसमें तो 21 वर्ष से लेकर 35 वर्ष के बीच वाले लोग अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप 21 से 35 वर्ष के बीच में हैं तो फॉर्म अप्लाई करिए, अन्यथा अपने फ्रेंड के यहाँ जरूर वीडियो को शेयर करें ताकि वो लोग फॉर्म अच्छे से अप्लाई कर सकें। दोस्तों आप लोग एक बार जरूर वीडियो को शेयर करें। अगर आप लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट भी है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इसी प्रकार जॉब से रिलेटेड वीडियो पाने के लिए दोस्तों मैं हमेशा आपके लिए रियल और जेन्युइन वीडियो लाता हूं, आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए। दोस्तों यहाँ पे आप लोग दिखा दूँ मैं आपको कि जो मतलब कि भूतपूर्व सैनिक आते हैं उन लोगों का यहाँ पे डायरेक्ट सिलेक्शन के थ्रू यहाँ पे देख सकते हैं सेवा में रिक्त पदों पर सीधी भर्ती हेतु तीन वर्ष की परिवीक्षा अवधि पर नियुक्ति की जाएगी। मतलब जो भूतपूर्व सैनिक हैं उन लोगों के लिए यह काफ़ी अच्छा हो जाता है कि उन लोग का डायरेक्ट यहाँ पे सिलेक्शन भी हो सकता है और एग्जाम के थ्रू भी होगा। तो जैसे आप लोग की इच्छा हो, जैसे आप लोग फॉर्म अप्लाई करके चाहे तो इसे ले, इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, जॉब को ले सकते हैं। तो दोस्त दोस्तों बस इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको और अच्छी जानकारी चाहिए तो आप लोग इसे डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, उसे ज्वाइन कर लें। जो टेलीग्राम चैनल मेरा है आप लोग यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, जो मेरा टेलीग्राम चैनल है आप लोग सर्च कर सकते हैं टेलीग्राम में जाके दोस्त आई क्यू। दोस्तों दोस्त I Q one search करेंगे आपको मेरा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग ज्वाइन करके इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है, वहाँ से भी आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें। दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ कि यह जो वैकेंसी है वो कहाँ की वैकेंसी है, तो मैं आपको यहाँ पे क्लियर करके जूम करके दिखा दूँ ताकि आप लोग अच्छे से फॉर्म अप्लाई कर सकें। देख सकते हैं कि यह जो वैकेंसी आपको देखने को मिलने वाली है रायपुर, जिसमें बात की जाए चंडीगढ़ की वैकेंसी, छत्तीसगढ़ की वैकेंसी है। दोस्तों यह छत्तीसगढ़ की वैकेंसी है, छत्तीसगढ़ रायपुर की वैकेंसी है। आप चाहे तो छत्तीसगढ़ से बिलोंग करते हैं तभी आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, या कहीं और चाहे अगर आप बिलोंग करते हैं तो इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते। तो ये बात की जाए सिर्फ छत्तीसगढ़ वालों के लिए है, तो अगर छत्तीसगढ़ से हैं तो फॉर्म अप्लाई करिए, अन्यथा आप फॉर्म का वेट करिए। मैं एक फॉर्म जल्दी लाने वाला हूँ जो ऑल इंडिया वैकेंसी पे है, तो आप लोग उसे अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो को यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।